I am sure कि अब तक आपने Google merchant account पे अपना account बना कर ये भी देख लिया होगा कि ads किस तरीके से बनाई जाती हैं और किस तरीके से appear हो रही होती है search network में लेकिन एक चीज़ जो बड़ी जुरूरी है यहां समझना कि कौन से फो फ्री लांसिंग प्रॉजेक्ट्स हैं जो टेक्निकली आपको मिल रहे होंगे गूगल merchant account के related उस पे आज हम इस सेशन कें तो जरा थोड़ी सी नज़र डालेंगे और देखेंगे किस तरह की job आपको मिल सकती है या आप acquire कर सकते है freelancing website के ओपर तो आए जरा थोड़ी सी नज़र डालते हैं सबसे पहली type of job जो है जो सबसे most common appear हो रही होती है freelancing website पे वो है कि आपको client कह रहा होगा कि मेरी product feed जो है उसको manage कर लो what actually is a product feed news feed याद है आपको कौन से platform में हुआ करती है facebook के ओपर इसी तरीके से google product listing ads जो हैं वो product feed के तुरू चल रही होती है जिसके अंदर आप continuous update कर रहे होते है product information को आप images add कर रहे होते हैं आप description दे रहे होते हैं तो freelancing के अंदर आपको client है वो यह आपको कह रहा होता है कि भाई आपने monthly basis के ओपर हमारे पूरे product catalog को manage करना है which actually intern is called product feed गूगल की जबान के अंदर और वो आपको करना पड़ता है आप उसमें जिसा मैंने बहुता है कि image और description तो कर रहे होते हैं लेकिन at times वो image और description आपको खुद बनाना पड़ रही होती है client आपको वो चीज़ें नहीं दे रहा होता तो उसके अंदर आपको काम ज़रा थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाता है लेकिन वो तमाम catalog जब manage होगा वो directly associate होगा किस चीज़ के साथ आपकी ads के साथ जो Google शो करवा रहा होगा network के ओपर यापने search network के ओपर product feed के अलावा जो second most common projects हैं उसको हम कहते हैं Google Shopping Specialist का नाम देते हैं उसे मुराद यह है कि a client आपको कहते हैं आपको digital marketing आती है मुझे तो आती नहीं है तो आप मेरी campaigns को design करते हैं मैं आपको यह भी बंदा दे रहता हूँ कि जो product feed आपको update करके देता रहेगा आप सिर्फ मेरी campaign design करते हैं तो फिर आप as a specialist of Google Shopping product listing ads उसको campaign design करके दे रहे होते हैं daily basis पे monthly basis के ओपर कि जो वो फिर run कर रहे होता है अगर वो product feed की भी आपको project दे देता है कि product catalog को manage करना है साथ-साथ आपने campaigns को भी run करनी है तो that's actually very good because you will have a full control of Google merchant account of the client तो आप तमाम उसकी जो चीज़े हैं उसको फिर manage कर रहे होंगे और last के अंदर जो अक्से commonly projects आपको मिल रहे होते हैं उसके अंदर होता है कि आपको client कह रहा होता है कि जो different shopping के platforms है जिसमें most common हमारे पास दुनिया में eBay है, Amazon है और Shopify है not a website which is used to sell a product it is actually a platform, यह selling platform है तो इसको बहुत सारी company यूज़ कर रही होती है अपनी product को बेशने के लिए वो integrate कर देती हैं अपनी website में most probably यह आप e-commerce के course में पढ़ेंगे DJ skills में और WordPress के course में पढ़ेंगे किसे Shopify आपकी website के साथ अटैच हो रही होता है तो आप इन particular platforms को manage करके Google का जो product listing ad का section यह merchant gaunt है उसके साथ उसको merge कर रहे होते हैं और ad सला रहे होते हैं कि जो products इन websites पे अपीर हो रही होती है यह projects भी आपको बहुत common ही मिलते है मुझे याद है एक टाइम हुआ करते हैं जो फ्री आपकी website पे Amazon और eBay related projects बहुत हुआ करते हैं कि हमारी यह product की दुकान है बहुत बड़ी दुकान है eBay के उपर इसकी ad सलानी है Google के network को यूज़ करके तो आप eBay का product listing page यूज़ करे होते हैं as a landing page और product catalog मैनेज़ करे होते हैं Google AdWords के अंदर ये Google Merchant Account के अंदर जहां जाके आप product की तमाम description images दे रहे होते हैं दोस्तों ये तीन most common type of projects हैं जो freelancing की दुनिया में exist करते हैं आपके लिए और सबसे ज़्यादा common उसमें वही है product catalog को manage करना और description को upload करना तो इन तमाम चीज़ों को जहन में रखें और freelancing की website के ओपर जाकर search करना शुरू करें के कहां कहां ये project exist करते हैं और bidding करना शुरू करें हो सकता है आपको उनमें से कोई एक project मिल जाए and then you will eventually become a Google Shopping Specialist और पर पूरी दुनिया में लोगों को help करेंगे उनके product को advertise करने के लिए